नमस्कार, मैं कुंदन कुमार सिंह Mahamana एजुकेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के समक्ष बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे कुछ मटेरियल लेकर आया हूं। एक मॉक टेस्ट टाइप का है। बीएचयू के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, इन क्वेश्चन के तरफ एक बार जरूर नजर डालें, क्योंकि इनमें से एक से दो क्वेश्चंस जरूर ही बीएचयू बीए आर्ट्स या सोशल इवन आपके एलएलबी या बीएलएलबी इस तरह के क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। तो कृपया करके ध्यान से इसे पूरा देखने का प्रयास करें। देखने के बाद मैक्सिमम लोगों तक शेयर करें और अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब भी कर ले। रिगार्ड्स Mahamana एजुकेशन हब। तो शुरू करते हैं, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए हम इस तरीके से। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या लिखा है कि who was the first prime minister of Bangladesh. Bangladesh का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? आपको पता होना चाहिए कि बांग्लादेश कब आजाद हुआ था, तो 1971 में। तब हमारे देश की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी थी और श्रीमती इंदिरा गांधी को ही श्रेय जाता है बांग्लादेश को आजाद करने में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो बांग्लादेश के प्रथम प्रधानमंत्री थे मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान उनका पूरा नाम था, शेख मुजीबुर रहमान। तो ये बिल्कुल सही उत्तर है, आप इसे कहीं भी नोट कर सकते हैं, क्योंकि इनमें से जरूर मैं समझता हूं, जहां तक मेरा एंट्रेंस एग्जामिनेशन और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का एक्सपीरियंस है, एक क्वेश्चन इस सेट से जरूर ही होंगे, 100% आपका 3 नंबर जरूर पक्का होगा। शेख मुजीबुर रहमान ये बांग्लादेश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। और पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, तो आपको पता होना चाहिए, लियाकत अली खान। लियाकत अली खान जो थे वो पाकिस्तान के, पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री थे। दूसरा प्रश्न है कि name the longest river in the world, मतलब विश्व की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? तो उस लंबी नदी का नाम है नाइल। इंग्लिश में नाइल पढ़ते हैं, हिंदी में नील लिखा जाता है इनफैक्ट। और मिस्र में, मिस्र जो देश है जिसे अंग्रेजी में इजिप्ट बोला जाता है, वहां से ये नदी ज्यादातर हिस्सों से होकर गुजरती है। ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि name the longest highway in the world, पूरे विश्व की सबसे लंबी मार्ग बोलेंगे, ठीक है ना, हाईवे तो कौन सी है? तो इसका नाम है ट्रांस कनाडा। ट्रांस कनाडा तो नाम से ही पता लग रहा है कि कनाडा के हिस्से यानी कि नॉर्थ अमेरिका वाले हिस्से में यह है ट्रांस कनाडा हाईवे जो है पूरे विश्व की सबसे लंबी हाईवे है या सड़क बोल सकते हैं आप। Name the longest, name the longest highway in the world length, तो इसका लेंथ कितना है? इसकी लेंथ है लगभग 8000 किलोमीटर। ये भी याद रखिएगा, 8000 किलोमीटर लगभग इसकी लंबाई है। अगला प्रश्न है कि name the highest mountain in the world, विश्व की सबसे ऊंची पर्वतमाला कौन है? तो ये है आपकी एवरेस्ट, जो कि नेपाल में है और नेपाल में इसे सागर मठ या सागर माथा के नाम से जाना जाता है। 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है और ज़्यादा जब ठंड पड़ती है तो बर्फ के कारण इसकी ऊंचाई जो है 2 मीटर बढ़ जाती है, तो 8850 मीटर भी हो जाती है। तो ये एवरेस्ट है, the Everest, the Mount Everest ऐसा बोलते हैं।
Name the country that accounts for nearly one third of the total teak production in the world. देखिए टीक एक तरह की लकड़ी होती है, तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन पूरे वर्ल्ड में लगभग वन थर्ड कंट्रीब्यूट करती है, तो ये है म्यांमार। इनफैक्ट एशियन कंट्री है म्यांमार, आपको पता होगा, जिसका नाम बर्मा भी बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि name the biggest desert in the world. पूरे विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल या मरुभूमि डेजर्ट कहाँ पे है या क्या नाम है उसका, तो ये है सहारा डेजर्ट और अफ्रीका में है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Sahara desert there in Africa. तो ये mock test point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है name the largest coffee growing country in the world. पूरे विश्व में सबसे ज्यादा कॉफी जो आप पीते होंगे सुबह सुबह चाय की जगह पे, तो उस कॉफी का उत्पादन पूरे विश्व में सबसे ज्यादा किस कंट्री में, किस देश में होता है, तो वो है कंट्री का नाम है ब्राजील। ब्राजील और ब्राजील किस कॉन्टिनेंट में है, तो ये है आपका साउथ अमेरिका में। और ब्राजील के खिलाड़ी आपको पता होगा पेले, रोनाल्डो जैसे, और बहुत ही बढ़िया फुटबॉल गेम है यहाँ का ब्राजील का, जबरदस्त। अगला प्रश्न है कि name the country also known as country of the copper. Copper का देश किसे कहा जाता है, तो इसे, इस कंट्री का नाम है जाम्बिया। जाम्बिया जो कंट्री है उसे कॉपर का देश कहा जाता है। कॉपर मतलब आप समझते हैं तांबा, राइट। अगला प्रश्न है कि name the line that divides the that separates the Pakistan और अफगानिस्तान, यानी हिंदी में बोलेंगे इसे कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी इंटरनेशनल बाउंड्री है, तो इसका उत्तर है डुरंट लाइन। डुरंट रेखा जो है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है, और भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, तो इसका भी नाम पता होना चाहिए, उसका नाम है Radcliffe line. Radcliffe line है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और डुरंट लाइन किसके में है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में। भारत और चाइना के बीच में जो है वो उसका नाम है मैकमोहन लाइन। तो इन सब सारी चीजों को इसमें से एक प्रश्न पक्का होगा, मैं पूरे वादे के साथ, पूरी गारंटी के साथ कह देता हूं। और लगभग अभी तक मैंने कुछ नहीं तो मोर देन 200 प्रश्न पत्र सॉल्व किए होंगे पिछले एक साल की करियर में। इनफैक्ट जब से मैंने ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है तो मेरा अंदाजा यही कहता है कि एक प्रश्न इन इसमें से जरूर ही होगा। Name the name given to the border which separates the Pakistan and Afghanistan, ये डुरंट लाइन हो गया। Name the river Volga flows out into, मतलब वोल्गा एक रिवर है, एक नदी का नाम है वोल्गा नदी, ठीक है ना। तो ये किस में बहती है, तो ये कैस्पियन सागर में जाके गिरती है, मतलब ठीक है ना। तो कहाँ गिरती है, कैस्पियन सागर में। अगला है कि name the coldest place in the earth. इस पूरे विश्व का, इस पूरे धरती का सबसे ठंडा प्रदेश कौन सा है, तो वो है साइबेरिया में है बरखोयास्क, और जहां पे कड़ाके की ठंड पड़ती है। आपको पता होगा कि साइबेरियन बर्ड्स जो हैं ज़्यादा ठंड में, मतलब कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी के महीने में साइबेरिया से उड़ करके इंडिया में आ जाती है, हिमालयाज को क्रॉस करके। और जब फिर गर्मियाँ आती हैं उस उनके देश में या फिर हमारे देश में जब गर्मी आ जाती है तो वापस चली जाती है। साइबेरियन क्रेन इसमें बहुत महत्वपूर्ण एक पक्षी का नाम है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, याद रखिएगा आप। अगला प्रश्न है कि name the country which ranks second in the terms of land area. तो लैंड में या एरिया की दृष्टि से सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसका है? तो बड़ा क्षेत्रफल तो आपको पता होगा कि रूस, जिसे इंग्लिश में रशिया नाम से जानते हैं, रशिया बोलते हैं। और सेकंड जो नंबर है वो है कनाडा का। कनाडा आपको पता है नॉर्थ अमेरिका में है, ठीक है ना। और वही हम बात करेंगे पॉपुलेशन की दृष्टि से सबसे बड़ा कंट्री जो है वो है चाइना, और सेकंड स्टेट है हमारे भारतवर्ष का। और लास्ट क्वेश्चन है इस मॉक टेस्ट का कि name the largest island in the Mediterranean Sea. Mediterranean सागर में सबसे बड़ा आइलैंड यानी कि द्वीप का नाम क्या है? तो इसका नाम है सिसिली। सिसिली द्वीप जो है ये मेडिटेरेनियन सी के अंदर में सबसे बड़ा, बड़ी द्वीप है, ठीक है ना। तो this was all about this mock test. अगर इस वीडियो को पसंद किया तो मैक्सिमम लोग तक शेयर जरूर कीजिए। अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर करना ना भूले। Regards, Mahamana Education Hub. Thanks for watching and all the best for a bright future. God bless you all. Thank you very much.